Hello everyone, welcome back to my YouTube channel. आज का हमारा टॉपिक है low birth weight baby, जिसको हम LBW भी बोलते हैं। सबसे पहले मैं आप सभी से माफ़ी मांगना चाहती हूँ क्योंकि बहुत टाइम हो गया, वन मंथ के करीब हो गया मैंने कोई भी वीडियो नहीं डाला। सॉरी, मैं थोड़ी बिज़ी थी। सो, काफ़ी बच्चों के कमेंट्स आ रहे थे कि LBW की वीडियो प्रोवाइड करें। सो, मैंने ये पहले रिटर्न नोट्स बनाए हैं, ठीक है, अलग अलग से जो मटेरियल को इकट्ठा कर, ठीक है, एंड वीडियो मैं बना रही हूँ। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना, कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी। अगर कोई भी वीडियो के प्रति कोई सजेशन हो तो वो भी ज़रूर बताइएगा, ठीक है। सो, अगर आपको कुछ भी ना पता चले तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मैंने मेरी इंस्टाग्राम आईडी का लिंक मेंशन किया हुआ है, आप आईडी पर जाकर मैसेज करके अपनी क्लैरिफाई कर सकते हो, ठीक है। मैं आपका रिप्लाई ज़रूर करूँगी। सो आप कमेंट करके भी पूछ सकते हो, मैं आपका रिप्लाई अवश्य करूँगी। अगर आपको कोई भी केयर प्लान, casestudy, ठीक है, casepresentation, असाइनमेंट चाहिए हो तो आप कमेंट करके बता सकते हो। टॉपिक का नाम प्लीज़ क्लियरली बताया करो, ठीक है। एंड थोड़े टाइम बाद मैं उसके नोट्स आपको प्रोवाइड कर दूँगी, ठीक है। सो आइए आज का वीडियो शुरू करते हैं। Low birth weight baby definition क्या है? It is defined by the W H O, W H O World Health Organization, जो इसको डिफाइन करती है as a birth weight of an infant. जो एक इन्फेंट होता है उसका बर्थ, जन्म के दौरान जो उसका बर्थ वेट होता है वो 2500 ग्राम और लेस, इतना पच्चीस सौ हो या इससे कम हो, ठीक है, वो low birth weight baby में बेबी आता है, जिसका भार इस पच्चीस सौ हो या पच्चीस सौ से कम हो, ठीक है। Regardless of gestational age are known as LBW, ठीक है, इसमें उसकी गेस्टेशनल एज मैटर नहीं करती, ठीक है, उसको क्या बोलते हैं LBW। इसकी एक और डेफिनेशन है जो है, इसको भी हम डेफिनेशन में काउंट करेंगे। Normal weight of at term delivery in India. India में जो बेबी का नॉर्मल वेट हम कितना मानते हैं, 2.5 केजी से 3 केजी के आसपास, ठीक है। नेक्स्ट है sub categories of LBW baby. जो L, low birth weight baby की सब कैटेगरीज है वो क्या है? फर्स्ट है V L B W, very low birth weight, ठीक है, एक तो लो बर्थ होता है, ठीक है, एंड एक वेरी लो बर्थ होता है। वेरी लो में क्या आता है? It include birth weight is less than 1500, ठीक है, 1500 से जिस बेबी का जो भार कम होता है, ठीक है, वो very low birth weight baby में आता है। नेक्स्ट है E L B W, extremely low birth weight baby, ठीक है, इसमें क्या इंक्लूड होता है? Birth weight is less than one thousand gram. जिस बेबी का जो जन्म के समय, ठीक है, एट बर्थ जो वेट वन थाउजेंड ग्राम से कम होता है उसको extremely low birth weight baby बोला जाता है। इसकी करेक्टरिस्टिक्स क्या है, कैसे हमें पता चलेगा कि जो बेबी है वो LBW है, low birth weight baby है। फर्स्ट है weight less than twenty five sorry two thousand five hundred gram, जो पच्चीस सौ से बेबी का जो वेट होगा कम होगा। Length is less than forty four centimetre, baby की जो लेंथ होगी, लंबाई होगी, ठीक है, जिसको हम पंजाबी में कद बोलते हैं, ठीक है, ऊंचाई होगी उसकी वो फोर्टी फोर सेंटीमीटर से कम होगी। Eye is kept close, baby eyes open नहीं करेगा, क्लोज रखेगा। मसल टोन पुअर, बेबी की जो मसल टोन होगी, ठीक है, वो पुअर होगी। The skull bones are soft with wide sutures of posterior fontanelles, baby के जो पोस्टीरियर फॉन्टेंल्स होते हैं, ठीक है, सॉरी फॉन्टेनल्स होते हैं, जो उसकी स्कल बोन्स होगी वो बहुत ही सॉफ्ट होगी, ठीक है। एंड जो सूचर्स हो गए, ठीक है, मैंने एक टॉपिक में आपको सूचर्स पढ़ाए थे, फॉन्टेनले पढ़ाए थे, ठीक है, आपको याद होगा। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, एक बार चेकआउट कर लेना। अगर आपको कोई भी डाउट हो तो कमेंट करके पूछ लेना। जो सूचर्स होते हैं उनका साइज जो वाइड होता है, ठीक है, एंड पोस्टीरियर फॉन्टेल से भी वाइड होते हैं। Pinna of ear soft and flat, जो बेबी का पिन्ना होगा, ठीक है, ईयर जो कान होगा वो सॉफ्ट होगा बहुत ही एंड फ्लैट होगा, ठीक है, उसके सिर के साथ चिमड़ा हुआ होगा। Reflexes are not proper develop, जो बेबी के रिफ्लेक्स हो गए, ग्रास्प रिफ्लेक्स होगा, ठीक है, सकिंग रिफ्लेक्स होगा, वो प्रॉपरली डेवलप नहीं हुए होंगे। The testicles are undescended, जो टेस्टिकल्स होंगे वो अनडिसेंडेंट हो गए। अनडिसेंडेंट टेस्टिकल्स एक डिसीज़ होती है, वो हमने पीडियाट्रिक में पढ़ी थी। उस वीडियो का लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, अगर ना मिले तो कमेंट करके पूछ लेना, ठीक है। इसमें जो क्या होता है, जो टेस्टिस होते हैं वो फुली डेवलप नहीं हुए होते, ठीक है। Next, skin is red thin and shiny, जो बेबी की स्किन होगी वो थिन बहुत ही पतली होगी, रेड कलर की होगी एंड शाइन करेगी। Due to lack of subcutaneous fat, जो सबकुटेनियस फैट बेबी में कम होगी उससे उसकी जो स्किन है रेड थिन एंड शाइनी होगी, ठीक है। नेक्स्ट है हमारे पास इटियोलॉजी, क्या कारण हो सकते हैं, ठीक है, प्री टर्म लेबर के, ठीक है, या low birth weight baby के। फर्स्ट होगा प्रीवियस हिस्ट्री, ठीक है, जो मैंने ये सिर्फ हेडिंग्स बनाए हैं, ठीक है, अगर आपको शॉर्ट नोट करना हो तो इतना काफ़ी, अगर आपको लॉन्ग नोट करना हो, ठीक है, आठ दस नंबर का, तो आप किसको बढ़ा सकते हो। प्रीवियस हिस्ट्री में क्या होगा कि पहले भी मदर को जो low birth weight baby हुआ होगा, ठीक है, कोई हिस्ट्री होगी उनकी, कोई डिसीज़ की हिस्ट्री होगी।
जो मदर होगी वो भी खुद low birth weight baby पैदा हुई होगी, ठीक है। कोई ड्रग हिस्ट्री होगी, ठीक है, मदर को यूटीआई की हिस्ट्री होगी, ठीक है, इक्लम्शिया वगैरह जो आ गया, ठीक है। नेक्स्ट है प्रेगनेंसी कॉम्प्लिकेशंस। जो प्रेगनेंसी में कॉम्प्लिकेशंस आने की वजह से low birth weight baby पैदा हो सकता है, उसमें क्या हो डिसीज आ सकती हैं। प्री एक्लम्पसिया होता है, ठीक है, जिसमें बीपी बढ़ने लगता है मदर का प्रेगनेंसी के टाइम, ठीक है, जो उनके पैर हाथ पैर सूज जाते हैं, ठीक है, प्रोटीन यूरिया बढ़ जाता है, ठीक है। ये टॉपिक मैंने फुली अपलोड किया हुआ है, उसकी वीडियो आपको मेरे चैनल के ऊपर मिल जाएगी, ठीक है। A P H antepartum haemorrhage, ठीक है, ये भी फुल टॉपिक मैंने एक्सप्लेन किया है। मल्टीपल प्रेगनेंसी जिसमें बहुत सारे बच्चे होते हैं एक मदर के वूम में, ठीक है, दो से ज़्यादा, दो तीन होते हैं, ठीक है। Premature rupture of the membranes, जो यूट्रस की रप्चर मेम्ब्रेन्स है सॉरी, वो प्री मच्योर रप्चर हो जाती है, ठीक है। उससे जो हमें लीगली तौर पे है ना जो बेबी की डिलीवरी करनी पड़ती है। पॉलीहाइड्रेमनोसिस में जो एमनियोटिक फ्लूइड है वो बढ़ जाता है, ठीक है। इसकी फुल वीडियो मैंने प्रोवाइड की हुई है, अगर आपको कोई भी डाउट हो तो आप क्लियर कर लेना, कमेंट करके भी आप पूछ सकते हो, मैं आपका रिप्लाई जरूर करूँगी, ठीक है। नेक्स्ट आएगा यूट्राइन एनोमलीज। ये यूट्राइन की वजह से यूट्राइन से यूट्राइन कॉम्प्लिकेशंस क्या हो सकती हैं? मालफॉर्मेशन ऑफ यूट्रस, यूट्रस की मालफॉर्मेशन हो सकती है, ठीक है। सर्विकल इनकॉम्पिटेंस, जो सर्विकल है वो इनकॉम्पिटेंस हो सकता है, ठीक है। नेक्स्ट है मेडिकल एंड सर्जिकल इलनेस, इसमें जो डायबिटिक वगैरह आ जाएगा, ठीक है, मदर को ये इलनेस हो सकती है, हाइपरटेंशन हो सकती है, नेफ्राइटिस, किडनी प्रॉब्लम हो सकती है, अक्यूट अपेंडिसाइटिस हो सकता है, एल बी एम आई, ठीक है, लो बॉडी मास इंडेक्स हो सकता है, सीवियर अनीमिया हो सकता है, इसमें आप डायबिटीज़ ऐड कर लेना, ठीक है। नेक्स्ट है जेनिटल ट्रैक इन्फेक्शन, ठीक है, जिसको हम यूटीआई यूरिनरी ट्रैक इन्फेक्शन भी बोलते हैं, ठीक है। इसमें जो बैक्टीरिया है विगोइसिस, ठीक है, जो बीटा माइलिक स्ट्रेप्टोकोकस बैक्टीरिया की वजह से जो यूटीआई हो जाती है, ठीक है, वो भी कारण हो सकता है। उससे जो बेबी है, बेबी को प्रॉपर न्यूट्रिशन नहीं मिलेगा, ठीक है, एंड बेबी का वेट जो है लो होगा। फीटल में क्या है, मल्टीपल प्रेगनेंसी, जब एक दो से ज़्यादा बच्चे हो गए तो जो न्यूट्रिशन एक बच्चे को मिलना था तो वो तीनों को मिल रहा है, चारों को मिल रहा है, दो को मिल रहा है, ठीक है। सो इससे भी बहुत फ़र्क पड़ता है। कॉन्जेनिटल मालफॉर्मेशन, ठीक है, बेबी की कोई जन्म से ही वूम के अंदर से ही कोई कॉन्जेनिटल मालफॉर्मेशन हो सकती है। प्लेसेंटल, प्लेसेंटा की वजह से low birth weight baby कैसे हो सकता है, इन्फार्क्शन हो सकती है प्लेसेंटा की, ठीक है, थ्रोम्बोसिस हो सकता है, प्लेसेंटा प्रीविया जो प्लेसेंटा है वो डेवलप होता है सर्विक्स के ऊपर, ठीक है, ये भी मैंने फुल टॉपिक की वीडियो इसकी प्रोवाइड की हुई है। नेक्स्ट है अब्रप्शियो प्लेसेंटा, वही प्रीमेच्योर रप्चर हो जाती है मेम्ब्रेन्स की, ठीक है।
तो ये थे हमारे कॉजेज़। नेक्स्ट है हमारे पास नर्सिंग मैनेजमेंट। गाइज मैंने ओनली हेडिंग्स लिखे हुए हैं, ठीक है। आपके, आपने जो क्या करना है, इनको फुली एक्सप्लेन करना है, ठीक है। Care of ICU, intensive care unit, baby को जो आईसीयू में रखना है, ठीक है। ब्रीथिंग बेबी की मेंटेन करनी है, असेस करनी है, मॉनिटर करना है, ठीक है। मेंटेन करना body temperature, family support provide करनी है, डिस्चार्ज करवाना है, फॉलोअप करवाना है एंड होम केयर के बारे में फैमिली को बताना है। प्रिवेंशन, अर्ली डिटेक्शन करनी है, वैक्सीनेशन करनी है, ये बहुत ही ज़रूरी है वैक्सीनेशन पॉइंट, ठीक है। इसमें जो आपने O P V, B C जी जो एट बर्थ लगते हैं, वैक्सीन लगती है जो, ठीक है, वो आपने ऐड कर देनी है। ये रही guys care of preterm baby और लो बर्थ वेट बेबी, ठीक है। ऑप्टिमल मैनेजमेंट हम इसमें असेसमेंट में क्या करेंगे, अटेंडेंट बाय सीनियर, ठीक है। Air passage clear of mucus, जो बेबी का म्यूकस है, ठीक है, एयर पासेज है उसको क्लियर कर देंगे, ठीक है। इसमें अपने लिखना है एयर पासेज क्लियर, ठीक है, लिख लिख कर अपनी हेडिंग बनाकर लिखना है clearance of mucus through the suction, ठीक है। हम बेबी की सक्शनिंग करेंगे हम, ठीक है। डिलेड क्लैंपिंग ऑफ कॉर्ड, इतना अपनी हेडिंग लिखकर क्या लिखना है, ये किसमें हेल्प करता है, improving iron store but lead to hypovolemia, hypervolemia. जो हम अब क्या रूल बन गया है, जो कॉर्ड क्लैंपिंग है वो डिले की जाती है क्योंकि जो बेबी है वो मदर से आयरन जितना ज़्यादा हो सके वो ले सके, पर इससे अगर हमने बहुत ही ज़्यादा डिले कर दी तो इसको हाइपर वॉल्यूमिक हो जाएगा बेबी, हाइपर मतलब कि बढ़ना, ठीक है, एंड हाइपोबिलिरुबिया भी हो जाएगा जो जॉन्डिस का कारण भी बन सकती है, ठीक है। So clamp the cord quickly, जल्दी से जल्दी जो कॉर्ड को क्लैंप कर देना है, ठीक है, इतना भी जल्दी नहीं करना और इतना टाइम भी नहीं लगाना। नेक्स्ट आप प्रॉम्प्टली ड्राई, बेबी को हल्का ड्राई करना है, keep effectively conversed and warm, baby को वार्म करना है, ठीक है। विटामिन के I am provide करना है, ये वैक्सीनेशन में आ जाएगा। नेक्स्ट हमारा पॉइंट था मॉनिटर। मॉनिटर क्या क्या हमने करना है, vital sign, activity, behaviour, colour, body का कलर, ठीक है, इसमें आपने देख लेना है कि बॉडी का कलर कैसा होना चाहिए, इसको आप बढ़ा चढ़ा के कैसे भी लिख सकते हो अपनी ओर से, ठीक है। नेक्स्ट है टिश्यू परफ्यूजन चेक करनी है, ए बी जी, ठीक है, एयरवे, ब्रीथिंग, सॉरी ये वो नहीं है, वो ए बी सी होता है, एयरवे ब्रीथिंग सर्कुलेशन, ठीक है। ये है arterial blood gas and electrolytes जो हमने देखने हैं, ब्लड टेस्ट करवाने हैं बेबी के। Weight gain velocity, weight gain baby का कैसे होता है ये तो बाद की बात है, ठीक है। सेप्सिस के बारे में चेक करना है, बेबी को इन्फेक्शन तो नहीं कोई हो रही, ठीक है, ब्लड टेस्ट करवाने हैं। टॉलरेंस ऑफ फीड, बेबी कितनी फीड ले पा रहा है, ठीक है, फीड ले भी पा रहे हैं या नहीं, उसके रिफ्लेक्स चेक करने, ठीक है। गाइज ये था हमारा आज का टॉपिक, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नए टॉपिक के साथ। कोई भी डाउट हो कमेंट करके पूछ लेना। Thank you for watching my video, thank you.